कुरोना महमारी के चलते कॉलिज छात्रों के विविशे को मद्य नजर रखते हुए आम आदमी पार्टी ने कॉलिज अंतिम स्थर के छात्रों को छोड़ कर समस्थ कॉलिज छात्रों को सरकार से प्रमोट करने की मांग उठाई है आम आदमी पार्टी के जीला परभारी आरके मनकोटिया ने कहा कि करोना महमारी के काल में फिर चाहे शिक्षा का खेतर हो या अन्य सबको भारी नुकसान जिलना पड़ा है उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी ने कॉलिज छात्रों के भविश्यों को ध्यान में रखते हुए समस्थ छात्रों BA, BSC, BCOM, BTEC, इत्यादी अंतिम सरके छात्रों को छोड़ अन्य को परमोट करने की सरकार से मांग उठाई है ताकि कॉलिज छात्रों में परिक्षाओं को लेकर पैदा हो रहे मांसिक तनाब से मुक्ति दिलाई जा सके आरकेमन कोटिया का कहना है कि छात्रों में शिक्षा को लेकर पैदा हो रहे है मानसिक तिनाब को दूर करने के लिए प्रदेश सरकार को चाहिए कि कॉलेज छात्रों को रहा देने के लिए जल्द से जल्द उन्हें प्रमोट करने का नेरने लेना चाहिए ताकि छात्रों के व भागिता भी सुनिशित की जाए उन्होंने कहा कि धरमशाला स्मार्ट सिटी में सो करोर रुपई की लागत से इंटिग्रेटड कमांड कंट्रोल सेंटर बनने जा रहा है जिसकी सर्धांतिक बंजूरी मिल चुकी है तथा इसकी DPR बनाई जा रही है किशन कपोर DRDA के सबागार में स्मार्ट सिटी एडवाईजरी फॉर्म की बैटक की ध्यक्ष्टा करते हुए पॉल रहे थे उन्होंने कहा कि 20 करोर रुपई की लागत से HRTC के माधन से शेहर के लिए 15 इलेक्रिक बसे खरीती जा रही है और शेहर में विविन स्थानों पर 10 चा की तौरा 5 समवेशी रोड बनाए जा रहे हैं जिनमें कैमल ट्रैक भागसुनाग से लेकर धरमकोर्ट MC कार्याले से गयस अजिंसी, BSNL कार्याले से कैंची मोड अपर धरमकोर्ट से लोर धरमकोर्ट रोड बन रहे हैं उन्होंने कहा कि इन पर 7 करोड रुपए ब्याय उन्होंने कहा कि पार्किंग निर्माण में जो कमिया हैं उन्हें दूर किया जा रहा है इसके अधरिक स्मार्ट सिटी के तहत हिलन घर, बस अड़ा के पास भी पार्किंग का निर्माण किया जा रहा है उन्होंने कहा कि जहां भी जगह होगे बहां पर पार्किंग सल बिक्षित के जाएंगे उन्होंने कहा कि शहर में 7000 स्टी लाइट लगाई जाएंगे और 33000 स्मार्ट मीटर भी लगाई जाएंगे उन्होंने नड़ी के पास सीब्रेस चीटमेंट प्लांट बनाये जाएगा उन्होंने कहा कि इस प्लांट में 5 टीपीबी शम्ता का बेस्ट से उठ्जा बनाने का प्लांट भी लगाये जाएगा उन्होंने कहा कि इन कारेंगे पर 100 करोड रुपई ब्याइक किये जाएंगे उन्होंने कहा कि बस अठा धरमचाला से स्कूल शिच्छा बोट तक 35 करोड रुपई की लागत से 3 किलोमीटर लंबा स्मार्ट रोट बनाए जाएगा उन्होंने कहा कि शहर में घर-घर, पूड़ा एकत्री कर्ण का कारे शुरू कर दिया गया है उन्होंने बताया कि शहर में विबिन सानों पर सीडियों और अन्य रास्तों दलाई लामा मंदर और परवता रोहन सुनसान के समीब स्थित पार्किंग के कारे के उन्यन का कारे भी शिग्र आरम कर दिया जाएगा उन्होंने कहा कि स्मार्ट बस शेल्टरों के निर्मान और पुराने बस शेल्टरों की मुरमत का कारे प्रक्ति पर है उन्होंने बताए कि इन कारें पर 42 क्रोर रुपए ब्याई की जा रहे हैं इस अपसर पर विविन संसाओं के पत अधिकारियों ने शहर को संदर बनाने के लिए अपने बहुमले सुझाब दिये कपूर ने कहा कि उनके सुझाबों पर सहानों फूती पूर्बत बिचार कर अमल किया जाएगा उन्होंने कहा कि स्मार्ट सेटी के तहट सभी कामों का अमली जामा पहना जाएगा ताकि शहर साफ सुझा रहे उन्होंने स्मार्ट सीटी के तहट लंबित कारें को में बद पूरा करने के अधिकारियों को निदेश दिये मुर्यगा के स्मार्चीटी के तायर पिविनकारें के बहतर कार्यान बेन के लिए कारेकारी अधिकारी प्रदीप कुमारबग उनके सयोगी बधाई के पात रहें सरकार जो कर रही है और इसमार्चीटी के अधिकारी उसमें लगे हुए हैं ये काम कर रहे हैं और समाज का सेहोगी मिलेगा निश्चतरूप से हम और आगे बढ़ेंगे और इसमें जो भी कमी है उसे जूर करेंगे कि यहां अधिकारीयों को विफ़स्थाई देना चाथा हूं कि इन अधिकारीयों ने बहुत अच्छा काम जो आगे बढ़े हैं उसमें पिछली मीटेंग से और इस मीटेंग में बहुत अंतर हैं बहुत सारे काम जो हैं कि उनको कुछ पाइकलाइन में, कुछ को दरातर पर लेकर आए हैं और कुछ को आगे बढ़ाए हैं.